दोस्तों, आपके भी मन में एक क्वेश्चन बार बार आता होगा कि Microfinance Company में Cro या फिर Field Officer ka kam kya hota h। दोस्तों, अगर आप भी Microfinance Company में Cro या फिर Field Officer ka kam करना चाहते हैं तो आपको क्या-क्या करना पड़ेगा, सुबह कितने बजे आपको ऑफिस पहुंचना है, शाम को कितने बजे आपको ऑफिस से छुट्टी मिलेगा, महीने में आपको कितने दिन छुट्टी मिलेगी, और जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है कि आपको सैलरी क्या मिलेगा और सैलरी के अलावा आपको और कौन से बेनिफिट कंपनी की तरफ से उपलब्ध करवाए जाएंगे। तो आज के इस Video में मैं आपको अपने अनुभव के अनुसार इन सारी चीज़ों की जानकारी आपको बताएंगे। तो आपको बस इस Video को पूरा देखना है और हमारे इस मेहनत के लिए इस Video को एक लाइक कर दो। और अगर आप पहली बार इस चैनल पर Video देख रहे हैं तो इस चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि यहाँ पर प्रतिदिन आपको इसी प्रकार के जॉब से संबंधित Video देखने को मिलेंगे। और अपने दोस्त लोगों के साथ इस Video को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें। दोस्तों, Field Officer, Cro और Relationship officer ये सारे पोस्ट सेम हैं, सिर्फ नाम अलग-अलग होते हैं। दोस्तों, ज्वाइनिंग के शुरू के पंद्रह दिन तक आपको ट्रेनिंग दिया जाता है। ट्रेनिंग में आपको सब कुछ बताया जाता है कि आगे आपको किस तरह से काम करना है। दोस्तों, ट्रेनिंग खत्म होने के बाद सुबह साढ़े सात बजे आपको ऑफिस पहुंचना है। वहां से कलेक्शन पेपर लेके सुबह आठ बजे तक आपको सेंटर पे पहुंचना है। दोस्तों, एक दिन में आपको चार से पाँच सेंटर पे जाकर कलेक्शन करना होता है। हर सेंटर का टाइम एक एक घंटे के अंतराल पर रहता है, यानी कि अगर पहला सेंटर का टाइम आठ बजे से है तो दूसरा सेंटर का टाइम नौ बजे होगा, तीसरा दस बजे से होगा, इसी तरह से चौथा और पांचवा सेंटर होगा। दोस्तों, सारे सेंटर पे कलेक्शन करने के बाद आपको अपने ऑफिस पे आना है। उसके बाद आपको पैसे मिलाना है कि कितना कलेक्शन आपको करना था और कितना कलेक्शन आपने करके लाए हैं। दोस्तों, ये सारा कुछ वहाँ पर रखे गए एक रजिस्टर पे आपको लिख देना है। दोस्तों, इसके बाद लंच होता है। दोस्तों, लंच के बाद अगर कोई लोन लेने के लिए आया तो उसे लोन की सारी प्रक्रिया समझा के लोन देना है। अगर कोई लोन लेने के लिए नहीं आया तो आपको अपने आसपास के गांव में सर्वे के लिए जाना है। वहां आपको ज़्यादा से ज़्यादा महिलाओं को जोड़कर लोन देना होता है। दोस्तों, आप जितना ज़्यादा लोन दीजिएगा, इंसेंटिव के रूप में कंपनी आपको उतना ज़्यादा पैसे देती है। दोस्तों, सर्वे करने के बाद आपको शाम के चार से पाँच बजे तक ऑफिस पे आना है। उसके बाद आपको ऑफिस में कुछ पेपर वर्क होते हैं। दोस्तों, पेपर वर्क ख़त्म करने के बाद आपको छुट्टी मिल जाती है। दोस्तों, लगभग आपको दस से बारह घंटे काम करने होते हैं। दोस्तों, अगर हम इसकी छुट्टी की बात करें तो महीने में सेकेंड सैटरडे और फोर्थ सैटरडे और सारे संडे को आपको छुट्टी दिया जाएगा। दोस्तों, अगर हम इसकी सैलरी की बात करें तो जो कंपनी आपको रूम नहीं देती है उसमें आपको दस हज़ार से ग्यारह हज़ार रुपये प्रति माह आपको सैलरी दिया जाएगा, प्लस ढाई से तीन रुपये प्रति किलोमीटर के हिसाब से आपको पेट्रोल खर्च दिया जाएगा। और आप जितना ज़्यादा से ज़्यादा लोन दीजिएगा उस हिसाब से आपका जो इंसेंटिव बनेगा, इंसेंटिव भी कंपनी की तरफ से उपलब्ध करवाए जाएंगे। और दोस्तों जो कंपनी रूम प्रोवाइड करती है उसमें आपको आठ हज़ार से नौ हज़ार रुपये प्रति माह सैलरी दिया जाएगा, प्लस पेट्रोल खर्च दिया जाएगा, प्लस आपका जो इंसेंटिव बनेगा इंसेंटिव भी कंपनी की तरफ से उपलब्ध करवाया जाएगा, प्लस आपका मेडिकल बीमा, इंश्योरेंस, सड़क दुर्घटना, पीएफ वगैरह ये सारा कुछ भी कंपनी की तरफ से उपलब्ध करवाए जाते हैं।